आदाब नाजरीन आप तमाम का खेर मगदम हैं SBR News 1 में चलिए आज की ताजा तरीन ख़बरों पर नजर डालते हैं अजरे जिए नजरी आज़ा डालते हैं सब्सक्राइब कर दो कि मेरे को बहुत खुशी हुई क्योंकि यह केरल का जो शुरू आर्गनिजेशन और केरल से देश दुनिया से पूरे अरब मुसल्मान वहां से है और केरल से पूरे दुनिया भर यह नारेस फेले और यह लोग करनाटक में बैंगलूर में बेज बना के जब इंडो अरब आर्गनिजेशन का बनाएं और मेरे को बलाएं और उन्हों जो भी किये मैं बहुत खुश हूँ और मेरी मांग और मेरी उमीद सरकार से भी ना सही यह हैं पे हम बैंगडरू की अन्हों बैज बनाएंगे हमें लोगों को हमें पूरा विलकम करेंगे इन्के लिए बड़ा बैज बनाएंगे और के सरकार की एकनमी जो जीडीपी बड़ी है वही वही कारण है जो हिंदुद वर्ल्ड की कंट्रीस में भी इन्हों पहुंचाया थे ना रहे और यह इन्हों वापीस आना है और वापीस आके गवर्मेंट सरकार दे या ना दे हमारा कंट्री हमारा स्टेट बैंगलूर में इनको बहुत बड़ी आपूर्चिनिटी बहुत बड़े चीज़े से साब आगे है और बैंगलूर यह बड़ी एकनामिक सिटी बनेगी तो इसलिए यही सुचते हुए भी इन्हों बैंगलूर में पहला यह कंविंशन यह अपना यह रखे थे आज तो ऐसा हिंदुस्तान भर पूरी इनको आसरा बनें और उनका डेवलपमेंट और भी बैंगलूर को तरखी करें यह नारा है वापस आयर मुलकों मजबूत करें मजबूत तो करना चाहिए कर रहे हैं करेंगे वापस तो आना भी है वापस तो आना भी है क्यूंकि जब गए खेरेल उसका कारण बना और जब पूरी दुनिया में वर्ल में अमेरिका से खतर हम हर जगा तो बनें मगर आब यह यह लोगों को खुद उनके सूच के बाहर हैं इंडिया और पर्टिकुररली बैंगलूर बहुत आगे निकला है न्यूवयर्क से आगे है हो जाएगा पांच साल में अगर वो सब वापस आ आए हाना चाहिए वह हमें भी वह यह लोगों को खुले दिल से हमें उनको वेलकम करेंगे बुलाएंगे सरकार को चाहिए कि फैसलिटी अब फैसलिटी हराथ में कुद देते हैं इनको सरकार को देते हैं कितने जगा पंच्छा